Hello everyone, welcome welcome back to another video. और आज के इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ awkward superpower का चैप्टर नंबर 38। तो देखो आज का जो वीडियो है वो मतलब पिछले दिन का तो तुमने वीडियो देखा ही था, बहुत ही खतरनाक था। तो आज का जो वीडियो है वो एकदम अलग जगह से स्टार्ट होता है, क्योंकि आज लुओ एकदम एक जो बड़ा सा शिप होता है वहाँ पर जाके खड़ा होता है और एकदम जैसे वो पोर्ट में जाके खड़ा होता है वो इधर उधर देखने लगता है कि, कि मतलब एक वो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज था। और तभी वो शिप की तरफ देखता है और मन ही मन सोचता है कि आ, मुझे नहीं पता कि जोंगयुंग अभी तक यहाँ पे आई क्यों नहीं है, और वैसे भी शायद यही वो मीटिंग प्लेस था ना। और जोंगयुंग तुम तो तुमको तो पता ही होगा ये लड़की कौन है। हाँ वही लड़की जिसको पार्क में लुओ ने बचाया था, लाइक पार्क में लुओ ने कुछ किया नहीं था, बचाया था हाँ। <laughs> तो उसके बाद ही हमें सीन जो था वो एकदम फ्लैशबैक में दिखाया जाता है, जहाँ पे जो लुओ था वो अपने कंप्यूटर में कुछ तो किए जा रहा था, लेकिन अचानक से उसका फ़ोन में कॉल आता है और जैसे ही वो कॉल उठाता है वो और कोई नहीं बल्कि वो जोंगयुंग ही थी और वो इसको इनविटेशन के लिए बुलाई थी। और वो कहती है कि उसने एक बहुत ही बड़ा प्राइज़ जीती जीता है, जिसकी वजह से कि उसको एक लग्जरी क्रूज मतलब वही शिप उसको उसका एक टिकट मिला है जिसमें कि वो बस दो लोग ही जा सकते हैं। और इसके क्या इसके वजह से तुम मेरे साथ चलना चाहोगे? और ये सुनने के बाद तो लुओ भाई बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो कहता है कि हाँ हाँ मतलब ऑब्वियसली मैं तो जाना जाना चाहता हूँ ही हूँ। और तभी वो कहता है कि वैसे भी फ्री है तो मैं ज़रूर से जाऊँगा। और उसके बाद हमें सीन फिर से प्रेजेंट में आता है और हमें दिखाया जाता है कि जो लुओ था वो एकदम इधर उधर देखे जा रहा था और वो सोच रहा था कि ये जोंग कहाँ पे है, मतलब इतना इतना लेट कौन करता है। और तभी दो हाथ लुओ के एकदम पीछे से आता है और उसका आइज़ को एकदम मतलब बंद कर देता है, एकदम क्लोज कर देता है और कहता है कि आ, अब तुम एक गेस लगाओ कि मैं हूँ कौन, मतलब भाई अब, अब कौन हो गए तुम भाई, अब जोंग नहीं हो गए ना। उसके बाद जो लुओ था वो एकदम ऑकवर्ड हो जाता है, लेकिन जैसे ही वो पीछे घूमता है वो सामने देखता है कि जोंग यूं थी और वो बहुत ज़्यादा लाइक लुओ हमारा ब्लश भी कर रहा था और डर भी गया था थोड़ा। और वो जो लड़की थी वो हंसती है और कहती कि हाँ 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 तुम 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 डर गए ना। और तभी लोग कहते हैं कि तुम नहीं मतलब आ, मैं इत, इतना आसानी से थोड़े डरूंगा, मतलब मैं क्या एक बच्चा थोड़ी हूँ। और तभी वो लड़की कहती है कि अच्छा छोड़ो ये सब, अभी चलो हम लोग चलते हैं। और उसके बाद वो लोग शिप की तरफ आगे बढ़ते हैं और जैसे ही वो लोग शिप के उधर आते हैं और तभी वहाँ पे जो शिप का जो आ, जो भी होता है ना वहाँ पे <laughs> जो भी मैनेज करता है वो कहते हैं कि सबको एकदम लाइन में लग जाओ ताकि सब एक एक दूसरे के साथ मिलजुल के रह पाओ और ना कि यहाँ पे कोई झगड़ा भी ना हो। और उसके बाद वो हमें वो लोग शिप का पूरा व्यू देखते हैं और जैसे ही वो लोग शिप का व्यू देखते हैं वो लड़की एकदम पागल हो जाती है। वो कहती है कि वाह ये जो क्रूज है ये कितना लग्जरियस है, ये कितना बढ़िया है। और उसी तरह और उसी तरह जो लुओ था वो बेचारा उस जितने भी लगेज था उस लड़की का वो सब लांद रहा था। और तभी लोग कहते कि जोंग युंग क्या क्या तुम थोड़ा धीरे चल सकते हो क्योंकि जो तुम्हारा लगेज है वो कुछ ज़्यादा ही भारी है। और जो जोंग युंग थी वो तो एकदम ऑकवर्ड हो जाती है। और तभी वो कहती कि देखो लुओ ऐसे एक जेंटलमैन कभी भी ऐसा नहीं कहता, तो तुम एक जेंटलमैन हो तो तुम्हें ज़रूर से इस बैग को उठाना होगा। और लुओ बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड होता है। और उसके बाद ही लुओ और जोंगयून देखते हैं कि उस कॉर्नर में बहुत ही ज़्यादा चिल्ला मिल्ली हो रहा था और वहाँ पे बहुत सारे लोग भी गैदर हुए थे। और तभी लुओ बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है। और उसी तरह जो जोंगयून थी वो पूछते कि स्ट्रेंज इतने सारे लोग यहाँ पे गैदर होके क्या कर रहे हैं, और वैसे भी ये तो एंट्रेंस है, तो ये लोग ये लोग इतना ज़्यादा गुस्से में क्यों है, और ये लोग ये जो क्रूज़ है इसमें बोर्ड क्यों नहीं कर रहे, और वैसे भी जो क्रूज़ का टाइम है वो भी अभी ख़त्म होने वाला है। और तभी हमें वो जो सीन था जहाँ पे मेन झगड़ा हो रहा था वो सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे एक जो लेडीज़ थी वो लोग बहुत ज़्यादा चिल्ला रही थी और कह रही थी कि तुम चीटर हो, तुम लोग एक स्कैम हो, और तुम लोगों ने ये कह क्या कहा था कि हम लोग को ये जो क्रूज़ इसको उसको ऊपर चढ़ने का मौका दोगे, लेकिन ये अब अभी तुम क्या कहना चाहते हो? तुमने हमें कहा था कि पूरा जो शिप है उसका एक फ्री पास मिलने वाला है, लेकिन अभी तुम कह रहे हो कि यहाँ का जो क्रूज शॉप है वो अभी मेंटेनेंस में चल रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? इसका मतलब कि हम आज नहीं बल्कि कल ही बोर्ड हो पाएंगे इस शिप में, इसका मतलब ये सरासर चीटिंग है। और ये सब सुनने के बाद वहाँ पर जो गार्ड था वो बहुत ज़्यादा डर जाता है और कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा सॉरी फील कर रहा हूँ और मैं एकदम प्रॉमिस कर रहा हूँ कि जैसे ही इस जो मेंटेनेंस है इसका जो मेंटेनेंस है वो ख़त्म होगा मैं आप सबके लिए एकोमोडेशन अरेंज कर दूंगा, तो क्या आप प्लीज़ उस टाइम तक थोड़ा वेट कर सकते हो? आप अगर आपको मन हुआ तो आप यहाँ का जो शॉपिंग सेंटर है आप वहाँ पे जाके शॉपिंग कर सकते हो। और ये सब जैसे ही लुओ सुनता है, लुओ एकदम एक एक, एक बहुत ही मतलब सैड वाला सांस निकालता है और कहता है कि हाँ, ये जो एक प्राइज़ जीतने का स्कीम था ये सब चीज़ एक बहुत ही बड़ा स्कैम है। देखो प्राइज़ जीतने के नाम पे वो लोग ने एक फ्री टिकट दिया था, लेकिन वो टिकट शिप का नहीं बल्कि उनके शॉपिंग सेंटर का था। अब जाओ वहाँ पे जाके कुछ खरीदो, जो कि फ्री तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला। और उसके बाद ही जो लुओ था वो तो बहुत ज़्यादा सैड था, लेकिन उससे भी ज़्यादा डरी हुई और कोई और कोई थी, और वो है <laughs> समझ ही गए होगे भाई, वो लड़की, मतलब वो, वो डरेगी नहीं भाई, उसी ने लुओ को इतना बुला बुला खिलाया है। और जैसे ही वो आया आया लुओ, बस एकदम एकदम काम ख़त्म हो गया उन लोग का। लेकिन अब देखो उनके पास और कोई ऑप्शन भी नहीं था, इसलिए जो जोंग थी वो और कोई नहीं बल्कि वही शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में चली जाती है। और जैसे ही वो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में जाती है वो एकदम अमेज्ड हो जाती है, क्योंकि हर तरफ जो भी चीज़ थे वो सब एकदम ब्रांडेड थे, लेकिन वो सबके ऊपर भारी डिस्काउंट भी लग रहा था। और वो एकदम इधर उधर इधर उधर घूमे जा रही थी और कह रही थी कि ये जो क्लोथ्स है ये बहुत ज़्यादा ब्रांडेड है, लेकिन इसके ऊपर इतना ज़्यादा सेल मुझे तो ये चाहिए। और ये जो एक आर्ट पीस है ये भी काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड एडिशन है और ये भी इस, इस शिप में है। और ये सब देख के ही जो वो था वो भी बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड फील कर रहा था, क्योंकि वो कह रहा था कि उसको सब कुछ चाहिए। और तभी लुओ मनी में सोचता है कि हाँ मतलब ये जो लड़की है इनको शॉपिंग में लाना एक बहुत ही डरावना सा काम है, लेकिन अब अब क्या कर सकते हैं वो। अब तभी जो लुओ था उसका ध्यान जाता है एक बोट के तरफ, और वो वो एक छोटा सा बोट का पीस था जो देख के लुओ का दिमाग में आता है कि क्या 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 मुझे भी कुछ खरीदना है, क्या मैं ऐसे खरीदूँ, लेकिन भाई बहुत बहुत महंगा था इसलिए लुओ वहाँ से निकल गया। और तभी वहाँ पे जो जोंगयुन थी वो बेड में आती है, फाइनली उनको एक रूम मिलता है और वो भी एकदम रात में, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड हो जाती है। और तभी वो कहती है कि आ, तो यहाँ पे आके तुम सो सकते हो लुओ, लेकिन जो लुओ था वो कहता है कि आ, नहीं मतलब यहाँ पे बस एक ही बेड है, तो अब ऑब्वियसली एक बेड में हम दोनों तो नहीं सो सकते। लेकिन <laughs> तभी वो जो लड़की है उसको और भी ज़्यादा बुलाती है, लेकिन लुओ एकदम कहता है कि देखो ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि मैं एक एक सेम बेड में दूसरे लड़की के साथ नहीं सो सकता क्योंकि मेरा एक गर्लफ्रेंड है। और ये सुनने के बाद ही वो जो जोंगयुन थी वो एकदम शॉक्ड हो जाती है। वो पहले तो बिलीव नहीं करती, लेकिन उसके बाद मतलब बिलीव कर लेती है कि हाँ भाई चल चलो अब क्या अब क्या ही हो सकता है। और तभी वो लड़की पूछे कि क्या वो जो गर्लफ्रेंड थी वो और कोई नहीं बल्कि वही जो तुमने एक ऑब्जेक्ट से एक लड़की को ट्रांसफॉर्म किया था, कहीं वही तो नहीं है ना। और लोग बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड हो जाता है क्योंकि असल में तो उसका कुछ था ही नहीं, लेकिन वो जो लड़की थी वो समझ आती है और वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है, कहती है कि क्या सच्ची में क्या तुमने अपना सेलफोन को, और तभी लोग कहते हैं कि हाँ मेरा जो सेलफोन है वही मेरा गर्लफ्रेंड है अभी। और तभी वो जो लुओ था वो कहता है कि अच्छा देखो तो मैं अभी उसको यहाँ पे लाता हूँ। और उसके बाद ही जो लुओ था वो जोंगयुन के कहने पर उसका जो योजोरा थी उसको बुला लेती है। और योजोरा जैसे ही आती है जो जोंगयुन थी वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है और कहती है कि देखो तुम मुझे अपना बिग सिस्टर मान सकती हो और मैं जो लुओ है उसका एक बहुत अच्छा दोस्त हूँ और मेरा नाम है जोंगयुन। और ये सब सुनने के बाद वो जो योजोरा थी वो बहुत ज़्यादा मतलब शाई फील करती है और हैप्पी भी फील करती है। और तभी वो जो जोंगयुन थी वो एकदम योजोरा को हग करने लगती है। तो गाइस अब तुम बताओ, एक रूम में दो लड़की और एक लड़का, भाई आगे क्या होने वाला है मुझे तो नहीं पता। तो आगे अगर आपको जानना है तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Till then bye bye, stay safe.